हेलो सेवेंथ क्लास बच्चों, आज हम करेंगे मैथ में चैप्टर नंबर टू का एक्सरसाइज 2.4। तो 2.4 काफ़ी आसान है, इसमें क्वेश्चंस काफ़ी आसान हैं, आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरी बात, ये जो एक्सरसाइज है बच्चे, ये डिवीज़न के ऊपर बेस है। किसके ऊपर? डिवीज़न के ऊपर। आओ पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट करते हैं। और ये तो आपने छोटी क्लास में भी किया हुआ है कि डिवीज़न में हम क्या करते हैं, हम रेसिप्रोकल करते हैं, उल्टा कर देंगे मल्टीप्लाई करके। खैर आओ मैं आपको एक एग्जांपल समझा रहा हूँ पहले। तो क्वेश्चन नंबर वन में जो फर्स्ट पार्ट है वो क्या है, ट्वेल्व, क्या लिख दिया ये, रुको, twelve divide by three by four. अब बच्चे गलती मत करना, कुछ बच्चे इसको फोर थ्री जा ट्वेल्व कर देंगे, काट देंगे। नहीं, ये मल्टीप्लाई नहीं है, ये डिवाइड है। हम डिवाइड में क्या करते हैं बच्चे, हम डिवाइड में क्या करते हैं, जहाँ पे डिवाइड है वहाँ पे लिखते हैं मल्टीप्लाई। क्या लिखते हैं, मल्टीप्लाई। और जो डिवाइड के आगे है क्या है, थ्री बाई फोर, हम इसका लेते हैं रेसिप्रोकल, यानी इसको हम उल्टा कर देंगे। जो न्यूमिनेटर में है उसको लिख देंगे डिनोमिनेटर में, और जो डिनोमिनेटर में है उसको लिख देंगे ऊपर न्यूमिनेटर में। अब देखो क्या आएगा, अब मल्टीप्लाई कर दो, टू फोर जा एट, नीचे क्या है थ्री, एट बाई थ्री। इसको आप बच्चे मिक्स फ्रैक्शन में लिख दो, थ्री टू जा सिक्स, क्या बच गया टू, टू बाई थ्री, ये आपका आंसर होगा। तो मैंने जानबूझकर बस आपको बच्चे ओनली वन पार्ट करवाया है, बाकी के पार्ट आप खुद से करेंगे, और नहीं आएगा आपसे तो मुझसे पूछेंगे। तो बच्चे इस प्रकार आप इसको करेंगे। चलो एक पार्ट मैं आपको, रुको, एक पार्ट मैं आपको और करवाता हूँ। ये वाला देखो, फाइव डिवाइड बाई, पहले इसको मिक्स फ्रैक्शन से सिंपल फ्रैक्शन में लाओ तो ट्वेंटी फाइव बाई सेवन होगा। कैसे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये क्या हो गया, रुको, सेवन थ्री जा twenty one, twenty one plus four twenty five, twenty five by seven. अब सुनो, अब मल्टीप्लाई करना है ना, तो बच्चे कैसे करेंगे, जहाँ पे डिवाइड है वहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो और इसको उल्टा कर दो, सेवन बाई ट्वेंटी फाइव, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सॉरी सॉरी ये देखो बच्चे, अब ये कटेगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव से फाइव कट गया, फाइव से ट्वेंटी फाइव कट गया, फाइव पे क्या बचा सेवन बाई फाइव। अब ये देखो डिनोमिनेटर छोटा है, इसको आप ले जाओ मिक्स फ्रैक्शन में, तो मिक्स फ्रैक्शन में ये बन जाएगा, आप खुद से बनाना, ठीक है।
ऐसे ही सारे क्वेश्चन हैं डिवाइड के। डिवाइड में बस आपको ध्यान देना है कि जहाँ पे डिवाइड है वहाँ पे मल्टीप्लाई करो और डिवाइड के बाद वाले नंबर को, डिवाइड के बाद वाले फ्रैक्शन को उल्टा कर दो, रेसिप्रोकल कर दो, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर टू में बच्चे आपको बताना है, सिंपल क्वेश्चन है ये, इसमें कुछ नहीं करना, इसमें बस आपको रेसिप्रोकल निकालना है, यानी उल्टा कर देना है। और उल्टा करके आपको ये बताना है कि जो आंसर आया है वो कैसा फ्रैक्शन है, प्रॉपर, प्रॉपर फ्रैक्शन है या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है या होल नंबर है। तो देखो बच्चे, आपने बचपन में पढ़ा हुआ है, प्रॉपर क्या होता है फ्रैक्शन, जिस फ्रैक्शन का हमें मिक्स, मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं होती। कब नहीं करते? जब न्यूमिनेटर छोटा होता है, जैसे seven by sorry seven by ten, जब डिनोमिनेटर छोटा, बड़ा होता है और न्यूमिनेटर छोटा होता है, जब डिनोमिनेटर बड़ा होता है और न्यूमिनेटर छोटा होता है, तब ऐसे फ्रैक्शन को हम मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट नहीं करते। और ऐसे फ्रैक्शन को क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं प्रॉपर फ्रैक्शन। यदि मान लो उल्टा काम हो गया, मान लो बच्चे ऊपर वाला हिस्सा बड़ा है, नीचे का हिस्सा छोटा है, यानी डिनोमिनेटर छोटा है, तब कहते हैं इसको मिक्स फ्रैक्शन मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने की ज़रूरत होती है। और ऐसे को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं इम्प्रॉपर, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। और बच्चे मान लो जिसका फ्रैक्शन हो ही ना, सिंपल है, जैसे टू, टू, वन, एट, यानी जिसको हम फ्रैक्शन में लिखने की ज़रूरत नहीं होती, ऐसे नंबर्स को क्या बोलते हैं? हो, होल नंबर, जो जीरो से स्टार्ट होते हैं, होल नंबर। ठीक है बच्चे, तो इन सारे आपको, इन सारे फ्रैक्शंस के आपको करना है रेसिप्रोकल, फिर बताना है कि ये कौन से फ्रैक्शन है। आओ कुछ पार्ट्स मैं आपको करवाता हूँ। देखो बच्चे, ये क्या है? Three by seven, three by seven का उल्टा करो, सेवन बाई थ्री। क्या इसको मिक्स फ्रैक्शन करने की ज़रूरत है? बिल्कुल है। आपको करके दिखाना नहीं है, बस बताना है कौन सा फ्रैक्शन है। जहाँ पे आपको दिख गया कि न्यूमरेटर छोटा है वहाँ पे बोल दो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। कौन सा, कौन सा fraction? Improper, P R O P E R, यहाँ पे जगह नहीं था तो मैंने नीचे लिख दिया इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। आओ एक एग्जाम्पल और लेते हैं, जैसे है नाइन बाई सेवन, तो नाइन बाई सेवन को आप उल्टा करो सेवन बाई नाइन, ये कौन सा फ्रैक्शन है? ये प्रॉपर है। क्यों प्रॉपर है? क्योंकि इसको हमें मिक्स फ्रैक्शन में करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो डिनोमिनेटर है वो बड़ा है पहले से। ठीक है, अब बच्चे मेरी बात सुनो, आओ एक क्वेश्चन और करेंगे, one by eight, one by eight का उल्टा क्या होगा? एट होगा। एट बाई वन लिखने की ज़रूरत नहीं होती, यानी एट लिख दो आप। ये कौन सा फ्रैक्शन है? देखो, तो ये बिना फ्रैक्शन से भी चलेगा, यानी ये होल नंबर है। क्या है? होल नंबर है। तो ऐसे आपको करने हैं क्वेश्चन। ये सुनो एक बात और, आप डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं देखोगे क्वेश्चन में कैसा है, पहले उसको करोगे रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल करने के बाद देखोगे कि किस प्रकार का डिनोमिनेटर है या किस प्रकार का न्यूमिनेटर है।
अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री में बच्चे आपको सिंपल डिवाइड करना है, तो मैंने यहाँ पे बस एक पार्ट, दो पार्ट किया है, बाकी के दो पार्ट आप खुद से करेंगे। Seven by two divide by two, वही सेम कहानी, जहाँ पे डिवाइड है वहाँ पे मल्टीप्लाई करो, टू लिखा हुआ जहाँ पे उसको उल्टा कर दो, टू का उल्टा वन बाई टू, रेसिप्रोकल हो जाएगा। अब बच्चे सेवन वन जा सेवन, टू टू जा फोर, सेवन बाई फोर को मिक्स फ्रैक्शन में लिख दो, तो यहाँ से आपका कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, अब अब बच्चे आ जाओ लास्ट पार्ट पे, इसको पहले सिंपल फ्रैक्शन में करो, तो फोर सेवन जा twenty eight, twenty eight plus three thirty one by seven, divide है तो डिवाइड, डिवाइड बाई सेवन, ठीक है, जहाँ पे डिवाइड है वहाँ पे मल्टीप्लाई लिखो, सेवन का उल्टा one by seven, thirty one one जा थर्टी वन, सेवन सेवन जा forty nine, thirty one by forty nine, ये आपका आंसर आ गया। देखो बच्चे मैं बहुत ही फास्ट करवा रहा हूँ जानबूझकर, क्योंकि बच्चे प्रैक्टिस बहुत हो चुकी है, फिर भी नहीं आता है तो मुझको प्लीज़ पूछ लेना। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि जो मैं समझा रहा हूँ वो आपको आ रहा होगा। यदि बच्चे आप मुझको अपनी परेशानी, दिक्कत या डाउट नहीं बताओगे तो मैं कैसे जान पाऊँगा। वैसे भी एक तो मैं बच्चे, हम इस कोरोना के समय में एक हमारी मजबूरी है, हम हमारी भी और आपकी भी, कि हम दूर दूर रह के पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं, तो बच्चे हम कैसे आपकी दिक्कत को समझ पाएंगे। क्लास में कम से कम ये तो था कि हम फेस के इम्प्रेशन को देखते हुए समझ लेते थे कि हाँ इस बच्चे का फेस इम्प्रेशन कुछ खास नहीं है, शायद इसको ना आया हो। अब बच्चे आप प्लीज़, अब ये ऑनलाइन क्लास है, अब इसमें आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि बिना हमारे कहे आप अपन, अपने परेशानी हमको शेयर करें। डाउट जो भी है, किसी भी क्वेश्चन में जो भी परेशानी है, प्रॉब्लम है, प्लीज़ हमें बताएं, तब हम आपका डाउट क्लियर कर सकते हैं। बच्चे आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर जो कि लास्ट है। इसमें जानबूझ के मैंने सारे के सारे पार्ट्स आप पे छोड़ दिए, बस एक पार्ट्स मैंने करवाया लास्ट वाला। क्यों? क्योंकि देखो आप इसमें क्या अलग है बच्चे, इसमें कौन सा अलग चीज़ है, सब वही तो सेम चीज़ है। तब भी मैंने आपको लास्ट पार्ट करवा दिया, क्योंकि बच्चों को होता है ना मन में कि बड़ी वैल्यू देखकर डर जाते, डर जाते हैं, जबकि होता कुछ नहीं उसमें, सब चीज़ कॉमन है। आ जाओ, फिर भी मैंने एक पार्ट करवा दिया, वो है लास्ट वाला। क्या है बच्चे, two and one by five divide by one and one by five. पहले इन दोनों को मिक्स फ्रैक्स मिक्स फ्रैक्शन से सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। तो ये मैंने इलेवन बाई फाइव किया, ये मैंने सिक्स बाई फाइव किया। कैसे किया आप खुद से कैलकुलेशन करें, देखिए कैसे आया। जहाँ पे डिवाइड है वहाँ पे मल्टीप्लाई लिखो और डिवाइड वाले बाद के नंबर को उल्टा कर दो, रेसिप्रोकल कर दो। तो सिक्स बाई फाइव का रेसिप्रोकल फाइव बाई सिक्स। अब देखो फाइव से फाइव कट गया, क्या बचा इलेवन बाई सिक्स। इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके अपना आंसर देखो यही आएगा, और बुक से मैच कर लेना। तो इस प्रकार बच्चे आपका 2.4 कंप्लीट होता है। अब हम अगली एक्सरसाइज 2.5 अगले वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है बच्चों, तो आप इसे अच्छे से कॉपी में उतारें, जो भी डाउट है मुझसे पूछें। तो बच्चों best of luck, have a nice day, God bless you.